शुप्रभाद दोस्तों शब को शिरी राम जय राम जय जय राम आज हम पहुंचे हैं फिर अपने गाउं में एक बहुत ही घने जंगल में आप देखी यहां सूरज के किरणे भी नहीं पहुंचती है बहुत ही घना जंगल हुआ पड़ा है और आज मैं आपको दिखाऊंगा अपने कुछ ऐसी वनोशदियां जो हम यूज करते थे जैसे यह जो आपको सामने दिखरा है इसको हम कहते हैं कपूर मिंजरा अपने भाशा में इसको हमारी दादी मां आँखों में लगाती थी और हमारी दादी मां की आँखे 80 साल में भी ऐसी थी कि वह सुई में धागा तो यह कपूर मिंजरा है सामने देखिए हमारा नाश्पती का पौधा और यह नाश्पती यह हमने आम लगाया हुआ है दिशहरी आम आगे बढ़ते हैं तो यह देखिए फर्न बहुत ही प्यारी फर्न आई हुई है यह सुन्दर और अभी देखिए पीछे से यह फर्न है यहां पर देखिए कपूर मिंजरा में जब फ्लावरिंग होती कितना सुन्दर फ्लावर आता है इसका और यह अपने आप में बहुत ही दिव्ब्य आउश्पती है आँखों के लिए अगर आप किसी को जानते हैं इस पौधे को तो इसके बारे में कमेंट बॉक्स में जरूर लिखें आगे बढ़ते हुए यह देखिए यह कड़ी पत्ता है हमारे हाँ इसको कंदिला कहते हैं इसकी दातन भी करते हम लोग और पकोड़े वेरा बनाने में विसके पत्तों पर यूज होता है उसे कड़ी पत्ता हो गया फिर ऐसे हम बारते हैं यह हमारे हाँ शतावर यह शतावर का पौध है आप देखें इसकी जड़ों को खाड़के नीचे इनकी जड़ों में शतावर रहती है यह हवन वैरा में भी शतावर का जड़ यूज होती है और ओशदियों में तो इसका परियोग होता ही है यह शतावर का पौधा है यह अभी मैं आपको दिखाऊंँ तो यह देखें आप देख सकते हो कैसे पक्षी चहचाहार रहे हैं घने जंगलों में और बहुत ही सुन्दर फूल को कहते हैं बसूप्टी बसूप्टी के पत्ते कांखों के लिए और खांसी में बहुत अच्छा उप्योग माना गया है और इसमें पके हुए आम को जो है वह बहुत ही लावधायक माना गया है यह आप देख सकते हैं सब बसूप्टी के पत्त आगे अगर मैं आपको दिखाऊं तो इस तरह से चलते हुए आप देखिए ये ये अंजीर है ये जो है वह अंजीर का पोधा है चोटा है अभी ये बड़े वाला अंजीर है और ये जो है ये चोटा अंजीर काले वाला जो उसको कहते है दीखे यहां पर दीमत ने कितना बड़ा घर बनाया हुए ये अंजीर हो गया आगे ये हैं आखे आखे खाते हैं बहुत ज़्यादा प्रेल में पकता है ये बहुत मजाता है इसको खाने का सामने आप देखेंगे नाश्पती का हमारा लोकल नाश्पती का पौधा कितना बड़ा हुआ पड़ा है ये कड़ी पत्ता है बगल में और इस तरह से अगर आगे बड़े हम दिरस्ता बनाना पड़ रहा है मुझे इतनी बुरी हालत है यहां पर ये देखिए जंगल ने पूरे शबाव पर ये उपर से नाला आता है ये और बरसात में बहुत भ्यंकर पाली आता है इसमें और ये देखो नीचे निकल जाता है ये नीचे और नीचे तक चला जाएगा बड़े बड़े चीड के वरिक्ष है गिलोई देखो लटक रही है गिलोई की बेलने लटक रही है ये देखो चलाकडू पड़े हुएं यहां पि बहुत शारे चलाकडू पड़े हुएं इनका प्रयोगम एसे फ्यूल इसको यूज करते हैं और इनके बीच में से जो है वो खाने के लिए चिल गोजा भी निकलता है ये चलाकडू हैं अभी सरदियों में इन ही से हम जैसे पानी वेरा गरम करना हो तो इन ही का यूज कर लेते हैं ये सामने वही फिर से अंजीर का पौधा और आगे बढ़े हैं अगर हम आप देखिए ये फिर वही कड़ी पत्ता आ गया है इस सामने अगर हम जाएंगे तो ये हमारा रह देखा आम के दो बड़े-बड़े पेड़ लोकल वरैटी है याम की आप देख सकते हैं तो इस तरह से हमारे जो वन है वो जड़ी बुटियों से भरे पड़े हैं और जरूरत है इन जो ये हमारी नॉलेज है कल्चरल नॉलेज जो है उनको एक डाकुमेंट करने का और उनको इस प्रॉप्टर फॉर्म में लेकर आने का ये देखे आप देखो कैसे इतनी बड़ी बड़ी लताएं और देखो ये फल पका हुआ है इस पर देखने से आपको ऐसा परदित होगा कि ये अंगूर है लेकिन वास्तों में ये अंगूर नहीं है ये कुछ और है अंगूर आइविल से ये जंगली अंगूर है कि इसके पत्ते जो है वो भी जंगल में अंगूर की बेल की तरह ही है अब थोड़ा-थोड़ा खटा होता है खाने में ही जंगली अंगूर आप देख सकते हैं ये चीड का पेड़ है अब देखे कितर नाम बड़ा हो जाता है सीधा निकल जाता है अभी जो मैं आपका दख का रहा हूँ ये कम से कम भी 50 फूट का प्रेड है चारों और मेरे अभी घहना जंगल है और मैं आज गाओं आया हूं तो यहां अनंद ले रहा हूं बीच में आप देखेंगे आपको हरड का पौधा भी दिखेगा जो टॉप में पेला सा होगा पड़ा है ये देखिए साम इन ही जंगलों में से ही औशधी भी घास भी ले रहें कि देखो छोटा सा आप देख सकते हैं मित्रों मोर पंख है यहां मोर यहां पर विचरण करते रहते हैं और इस परकार देखे हिरन भी यहां काफी पाये जाते हैं मुझे तो गाहां आके बहुत अच्छा लगता है आशा करता हूँ आप इस वीडियो को लाइक करेंगे हिंजोय करेंगे और एक और यह पत्ता है आपको दिखाऊं अगर मैं देखिए देखिए यह कई जंगली मुर्गी का है बहुत ही सुन्दर शांत वाता बरन है पॉल्यूशन फ्री है देखिए मकडी का कितना बड़ा जाला है आप देख सकते हैं कि यहां पर एक बड़ी सी मकडी है सेंटर में देखिए इन आपको हां देखिए कितनी बड़ी मकडी है और इसने सारा देखो अपने तरह बड़ा जाला बनाया हुए और मज़े की बात है कि मकडी खुद अपने जाल में नहीं फसती है बाकि सब लोग इसमें फसेंगे इसके धागे कैसे चमक रहे हैं सूरज की रोश्ण तो आशा करता हूं कि आपको यह वीडियो पशंद आएगा और आप इसको बहुत पूर्पूर्श नहें देंगे शेर लाइक और सब्सक्राइब करें हमारे चैनल को और हमारे बाकी प्रेशन्स हैं और कुछ इंप्रूमेंट्स हैं तो आप कमेंट बॉक्स में प्लीज करिए और अनन दिलीजियेस वीडियो का यह देखिए जंगलों से परिपूरण और ओश्दियों से परिपूरण हमारे जंगल चिलगोजा एक और बेल है यह जो मैं आपको दिखाना चा का उपर भी इसके में तरडू लगते हैं फौलजन को हम खाते हैं ईन देख्या आप गिलोई देख़ो आप कहां से गिलोई चली है और यह नीचे जाते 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 गोओ वहां तक इसकी जड़े हैं तब ही इसको अमर बलिया ढुत बेल कहते हैं गिलोई बहुत ही गुणuter अगर यह आपको लग जाए तो आपकी खारिश नहीं जाएगी कभी तक इसके जो बाल है यह अगर आप देख पा रहे हो इनको तो यह जो बाल हैं दोस्तों यह बहुत ही डेंजरस है आपको दिखाता हूं जरा है अगर हम कैप्चर कर पा रहे हैं इसको अच्छे से यह बाल है इसके जो धीरी जो पक जाएगा तो यह दोस्तों इतनी खारिश करता है कि फिर गाये के गोबर से ही हम इसको हटा पाएंगे अधर्वाइज और कोई अश्दी लोकली नहीं है हमारे पास जिससे इसका बताया जा सके जंगल में सब तरह की चीज़ें खतरनाक चीज़ें भी हैं और फाइदे मन्द चीज़ें भी हैं देखा आप मकडी ने कैसा जाला बनाया है रहे जो जंगल को जानता है वही यहां पर सक्सेस्फुल है कि देखें कितनी स्टीप स्लोप है यह जब यहां पानी आता है कि सब कुछ भाहा के लिए जाता है कि आपको दिखाओं और को देखाओं पूरा पहाड का पानी यह लेकर आ रहे हैं और क्योंकि यहां धूप कम लगती है तो वनस्पती घास भी कम ही हुई है क्योंकि यहां धूप ही नहीं लगता है तो जो पौदे बढ़ गए हैं वही है तो इस तरह से यह सुंदर सा वीडियो मैं आपके लिए शूट कर रहा ह गाओं आया हूं हमें भी गाओं अब बहुत टाइम नहीं लगता है बहुत कमाना होता है जब भी आना होता है तो मैं निकल जाता हूं यहां अपने खेतों में जंगलों में इंज्वाइब करने के लिए तो आज मैंने आपको चार-पांच पॉधों से इंट्रोड यूज़ करवाया और आपको बताया कि कैसे हम लोग इसको यूज़ करते हैं कड़ी पता तो हमारे यह बहुत ही यह देख्यों अन्जीर बड़ा हुआ पड़ा है यह तो आशा करता हूँ कि आपने जो है इस हमारे वीडियो को देखेंगे और आप पूर प्यार देंगे इस वीडियो को एक और एक बहुत ही अच्छा पॉधा है इसको हमारे आप पुठकंड़ा कहते हैं यह भी हवनवेर में यूज होता है कि दातुन बहुत अच्छी मानें गई है दातों के लिए यह पुठकंड़ा यह देखी इसके खांटे जो है वो नीचली तरफ को होते हैं तब इसको कहते हैं हम पुठकंड़ा यह बहुत दिव्य आउशदिया हैं जो हमारे जंगलों में हैं और इनका प्रयोग अगर हम करें जीवन में तो इसलिए हमारे पुराने जो लोग थे वो भिमार कम पढ़ते थे यह देख हमने आम लगाया हुआ है दुशहरी का इस तरह से यह आज का व्लोग मैंने आपके लिए शूट किया है तो हमारे एक और पधां के पर नाश्वती है तो आशा करता हूं कि आप इस वीडियो को पर पूर प्यार उस नहें देंगे और ऐसे ही इंट्रेस्टिंग वीडियो के लिए बने रही है आप हमारे साथ मालन मंगल के साथ और प्लीज हमारे चैनल को शेर लाइक और सब्सक्राइब जरूर करें और अपने मित्रों को भी दिखाएं एक छोटी सी चीज में जो आपको और दिखाना चाहूंगा यह हमने यहां कोशिश की है कि देवदार का पौधा भी यहां लगाया जाए नर्सरी से लाके सरकारी नर्सरी से देखो इसमें कितना विकास हो पाता है और यह पौधा देखिए आप इसी एक ही पौधे पे कपाश रिणी का यह पौधा है और यह हमारी देशी नाश्पती दुख बड़ी बड़ी नाश्पती है इस पर ऐसे ही इंट्रस्टिंग वीडियो उसके लिए बने रहे है मारशाथ सबको शिरी राम जय राम जय जय राम वंदे मातरम जय हिंद जय भारत